कक्षा ग्यारहवीं के विद्यार्थियों को यहाँ पे क्वेश्चन पेपर दिखा देता हूँ इंग्लिश सब्जेक्ट का। तो चलो दिखाता हूँ आप लोगों को इंग्लिश पेपर का, यहाँ पे क्वेश्चन दिखा देता हूँ। तो देखो, read the following passage carefully and answer the question. ये थोड़ा सा साफ दिखाई नहीं दे रहा है, ठीक है, लेकिन ये जो प्रश्न है यहाँ पे थोड़ा सा स्पष्ट दिखाई नहीं दे रहा, लेकिन आप लोग थोड़ा देखने की कोशिश करना। आ, ये जो आ, देखो एकेडमिक के बारे में ना, एकेडमिक हैज़ भी ऑलवेज बीन, मैं थोड़ा सा छोटा कर देता हूँ जिससे ये स्पष्ट दिखाई दे, ठीक है। अब थोड़ा सा स्पष्ट दिखाई दे रहा होगा, ठीक है। तो academic has always been an, इस तरह से लिखा हुआ है, ये पूरा पैसेज है समझो, ठीक है। इस पूरा पैसेज को पढ़ने की आवश्यकता नहीं है, मैं आपको डायरेक्ट इनके प्रश्नों को उत्तर दिखा देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे पहला वाला यहाँ पे है, ठीक है, थोड़ा सा साफ दिखाई नहीं दे रहा है। What is an essential part of human development लिखा हुआ है, ठीक है। तो चार ऑप्शन यहाँ पे दिया हुआ है। अब इन चारों ऑप्शनों को थोड़ा सा साफ नहीं दिखाई दे रहा है, चलो जब ये मेरे पास साफ साफ रहेगा तो मैं आपको पूरा दिखा दूंगा, ठीक है। ठीक है, अभी बस यही देखो। इसके बाद यहाँ पे दूसरा दिखाते हैं, इसमें प्रश्न है, स्पष्ट नहीं दिखाई दे रहा है ये भी प्रश्न, ठीक है। यहाँ पे देखो व्हाट इज कंसाइडर अ, यहाँ पे लिखा हुआ है एकेडमिक है, ठीक है। अगर ये पैसेज आपको मिल जाता है आपके बुक या गाइड में तो आपको ये तैयार कर लेना है, ठीक है। इसलिए मैं यहाँ पे आपको वो दिखा दिया हूँ, ठीक है। बाकी ये प्रश्न वहाँ पे देखने को मिल जाएगा, स्पष्ट नहीं दिखाई दे रहा है इसलिए मैं आपको बोल रहा हूँ। तो दस प्रश्न आएगा। इसके बाद देखो दूसरा जो आएगा ना, इसको आप लोग ढूंढ लेना, education is the essential thing of our life लिखा हुआ है, ठीक है। तो ये वाला अगर पैसेज दिखाई देता है तो ये वाले पैसेज को आप लोग देख लेना, ये चार नंबर का रहेगा, ठीक है। इसका तीसरा पार्ट कहाँ पे है, तीसरा पार्ट जूम करता हूँ तो ये फटने लगता है, जूम करने पर ये फटने लगता है। देखो इसके बाद ये रहा, ठीक है। यहाँ पे देखो ज्योति ऑफ क्लास, यहाँ पे आ, क्या है, ग्वालियर लिखा हुआ है, ये क्या है, नोटिस है क्या, हाँ नोटिस है, ठीक है। तो नोटिस, नोटिस देख सकते हो, नोटिस वाला क्वेश्चन है, ठीक है। अगर ये नहीं बनाना चाहते तो अथवा में और प्रश्न दिया है, तो poster of make people aware about the traffic rules, traffic rules से संबंधित है, ठीक है। इसी तरह से यू आर अभिषेक सक्सेना, ये है लेटर होना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे देख लेते हैं न्यूज़पेपर, हाँ ठीक है, न्यूज़पेपर कंप्लेनिंग अगेंस्ट, तो अभिषेक सक्सेना, ठीक है। तो यहाँ पे दिया है ना, तो ये न्यूज़पेपर कंप्लेनिंग वाला है। और अगर ये नहीं बनाना चाहते हैं, और ये लाउड स्पीकर के बारे में है ना, न्यूज़पेपर, न्यूज़पेपर में आप कंप्लेन देना चाहते हैं, लाउड स्पीकर मतलब हैवी लाउड स्पीकर बजा रहा है इसके लिए, ठीक है। इसके बाद अगर ये नहीं बनाना चाहते तो अथवा में यहाँ पे दिया हुआ है write a letter to collector of district about the lack of facilities and manufacturing Of then government hospital of, तो ये गवर्नमेंट हॉस्पिटल वाला है ना, मतलब लॉकडाउन में मैन्युफैक्चरिंग रुक गया है तो कारण यहाँ पे बता रहा है, ठीक है। तो इसको भी देख सकते हो, लेकिन लाउड स्पीकर वाला सरल रहता है तो आप उसको लिख लेना, ठीक है, ज़्यादा साउंड कर रहे हैं तो ठीक है। इसके बाद देखो पांचवा प्रश्न है, मैं थोड़ा जूम करके देखता हूँ, साफ दिखाई दे तो। जो आर्टिकल आएगा जिसे हम निबंध के नाम से जानते हैं, तो देख सकते हो कौन कौन सा है। इम्पोर्टेंट ऑफ गेम स्पोर्ट है, बेनिफिट ऑफ मॉडर्न टेक्नोलॉजी है, इम्पोर्टेंस ऑफ इंग्लिश है, ठीक है, इनके बारे में है। और अथवा में यहाँ पे दिया हुआ है, अगर ये नहीं बनाना चाहते तो अथवा में आप बना सकते हो, इसको बना सकते हो। ये क्या कौन सा टॉपिक है, in regular ceremony function is held your school, ठीक है, तो स्कूल में अगर कोई सेरेमनी हो रहा है उसके लिए है, ठीक है। आगे दिखाता हूँ। इसके बाद फिल इन दी ब्लैंक्स देखो, यहाँ पे ये पूरा है आर्टी, यहाँ पे आर्टिकल एन देख प्रयोग करना है, एंड अबाउट आर का प्रयोग करना है, कैन में इन सभी को उपयोग करना है, ठीक है। और she was born in both in, तो ठीक है, इसको देख लेना, थोड़ा सा साफ नहीं हो रहा है और फिलहाल मैं इसका उत्तर तो दे नहीं रहा हूँ, तो आपको ही देखना पड़ेगा, ठीक है। Do director देख सकते हो, सूरज सूट द डोर, तो ये नेगेटिव बनाना क्या करते हैं, नॉट लगा देते हैं ना, तो बहुत आसान रहता है नॉट लगाना। सूरज के बाद क्या लगाओ, डज नॉट, क्या लगा दोगे, डज नॉट. सूट, सूट जो है शायद सेकंड या थर्ड फॉर्म है, तो आपको क्या करना है, शर्ट होता है ना, तो शर्ट द डोर, इस तरह से आपको बताना है, ठीक। आगे दिखाता हूँ चौथा पैराग्राफ, ठीक है, चौथा पैराग्राफ में देख लेते हैं। Mohan is too weak, too weak lift this bag लिखा हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पे सन और दैट का उपयोग करना है। और दे आर प्लेइंग फुटबॉल है, चेंज द वॉइस में करना है इसको। और यहाँ पे the student attend the function कह रहा है, change into past indefinite tense में चेंज करना है। इन दिस मेनी, और ये क्या है, टूक है कि बुक है, बोक लिख, बोक लिखा है क्या शायद, देखना है इसको, आर द, इसे अरेंज करना है मान लो, ठीक है। इसके बाद पांचवा प्रश्न देखो, थोड़ा साफ साफ नहीं दिखाई दे रहा है, और छठवां और सातवां, ठीक है, तो सभी को नहीं बनाना है, पांच ही तो एनी फाइव दिया रहेगा, ठीक है। इसके बाद देखो रीड द, यहाँ पे passage carefully answer the question, ठीक है। यहाँ भी जो पैसेज दिया है ना, इसका क्या करना है आपको, नीचे में जो प्रश्न दिया है इसका उत्तर देना है, ठीक है। इसके बाद नौवां देखो, नौवां टॉपिक में क्या दिया है, नौवां टॉपिक में carefully answer the question below, यहाँ भी एक पैसेज दिया है समझो, ठीक है। इस ये पैसेज का हम उत्तर देखेंगे, एक मिनट इसको मैं छोटा कर लेता हूँ, अब फिर से बड़ा करते हैं नेक्स्ट पेजेस में। देखो ये अगला पेज है और ये वाला पेज में ये मिलेगा आपको, उसे ढूंढना पड़ेगा, ठीक है। और बी वाला जो टॉपिक है वो क्या है, passage and answer the question दिया हुआ है, स्पष्ट साफ तो दिखाई नहीं दे रहा है, जैसा भी दिखाई दे रहा है देखने की कोशिश करना आप लोग, ठीक है। इसका भी क्या करना है आपको उत्तर देना है, तो ये देख सकते हो, ठीक है। चलो आगे दिखाता हूँ।
इसके बाद ये लास्ट पेज है। लास्ट पेज में क्या दिया हुआ है आंसर द, ये एनी फाइव बनाना है, पाँच क्वेश्चन, ठीक है। तो यहाँ पे छः क्वेश्चन दिया है, पाँच बनाना है दसवां में। दसवां के बाद मैं आपको दिखा देता हूँ ग्यारहवां प्रश्न। ग्यारहवां में आ, कितना बनाना है भाई, तीन बनाने हैं, इन थ्री। तो तीन प्रश्न देख लो, जिसको अच्छा लगे वो बना देना, ठीक है। फिर बारहवां में कितने प्रश्न बनाना है, दो प्रश्न बनाना है, दो दो अंक रहेगा, चार प्रश्न यहाँ पे दिखाई दे रहा है। तेरहवां में कितने प्रश्न बनाने हैं, एनी टू प्रश्न बनाना है, ठीक है, और तीन प्रश्न यहाँ पे दिखाई दे रहा है। चौदहवां और पंद्रहवां नंबर का देख सकते हो, ठीक है, यहाँ भी एक एक प्रश्न बनाना है और ये शब्द ज़्यादा लिखना है इसमें, इसलिए इसका नंबर जो है आपको ज़्यादा मिलेगा, ठीक है, इसलिए तीन नंबर और चार नंबर के में है।